नमस्कार, आज हम एनसीईआरटी कक्षा 11 का नौवां अध्याय देखेंगे, जिसमें हम सौर ऊर्जा के बारे में बात करेंगे और हीट बजट के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर एक बहुत ही सिंपल चीज़ समझते हैं। अगर मान लीजिए कि सूर्य से गर्मी पृथ्वी पे आती जा रही है तो पृथ्वी एक उबलता हुआ मांस हो जाना चाहिए और हम उस पर जीवित भी नहीं रह सकते हैं। पर ऐसा सच्ची में तो नहीं होता है। सच्ची में हमारी पृथ्वी अपने आप में एक तापमान मेंटेन करके रखती है और तभी हम इस पे जीवित रह पाते हैं। तो आइए समझते हैं ये होता कैसे है। तो सबसे पहले तो जो गर्मी पृथ्वी पे आ रही है वो गर्मी अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग तरीके से विभाजित हो रही है। तो ध्रुवीय क्षेत्रों में और भूमध्य क्षेत्रों में गर्मी का स्तर अलग है। ये गर्मी का स्तर अलग होता है दबाव की प्रक्रिया के कारण। जैसा कि हम जानते हैं कि हवाएं हमेशा उच्च दबाव से निम्न दबाव की तरफ जाती हैं, तो ये जो दबाव में अंतर है इसकी वजह से जो गर्मी है, जो हीट है, उसका मूवमेंट या फ्लो होता है और उसकी वजह से हम बोलते हैं कि पृथ्वी का तापमान मोर और लेस एक समान रहने का, अ, रहने की कोशिश करता है। तो ये तो हो गई पहली चीज़ या पहली मुख्य बात जो हम यहाँ पर समझ रहे हैं। दूसरी चीज़ जो हम समझते हैं वो है इंसोलेशन या जो सौर ऊर्जा पृथ्वी पर आती है। तो इंसोलेशन शब्द का ही मतलब है इन मतलब आना, अंदर आना, और सोलेशन मतलब सौर सूर्य ऊर्जा या सौर का प्रकाश। तो सौर ऊर्जा जब यहाँ पर अंदर पृथ्वी पर प्रवेश करती है तो उसको हम इंसोलेशन कहते हैं। अब इसमें कुछ बातें बहुत ही क्लियर हैं, जैसे कि हम यहाँ पर ग्लोब पर देख सकते हैं, जो अगर सूर्य की सीधे किरणें पड़ेंगी तो यहाँ पर कम क्षेत्र में पड़ेंगी, ये ज़्यादा गर्म होगा। अगर ध्रुवीय क्षेत्रों में पड़ेगी तो ये ज़्यादा क्षेत्र में पड़ेगी और ये कम गर्म होगा। तो यहाँ पर जो ज़्यादा गर्म क्षेत्र है और यहाँ पर जो कम गर्म क्षेत्र है, इन दोनों के बीच में हीट का सर्कुलेशन होगा, तभी पूरी पृथ्वी पे एक जैसा तापमान रह पाएगा या तापमान सतत रह पाएगा। दूसरी चीज़ जो हम यहाँ पर समझ रहे हैं कि जो ट्रॉपिकल क्षेत्र है वो ज़्यादा गर्म होते हैं पोलर क्षेत्र या ध्रुवीय क्षेत्र के कंपैरिजन में। अगर हम सब ट्रॉपिकल रेगिस्तानी क्षेत्रों की बात बात करें, जैसे सहारा, कालाहारी, जो अलग-अलग हमारे रेगिस्तानी क्षेत्र हैं, तो वहाँ पर क्योंकि बादल कम होते हैं तो जो धूप पड़ रही है, जो सौर ऊर्जा आ रही है, वो ज़्यादा तीखी या ज़्यादा प्रबल होती है। इसी तरीके से जो ध्रुवीय क्षेत्र हैं वहाँ पर इंसोलेशन कम होती है। तो ये कुछ प्रमुख चीज़ें हैं जो हमें यहाँ पर समझनी होंगी। अब जब हम बोलते हैं पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा करती है, तो कुछ ये जो परिक्रमा का पाथ होता है ये इलिप्टिकल होता है। तो एक जगह पर ये सूर्य के सबसे करीब होती है और एक जगह पर ये सूर्य से काफ़ी दूर होती है। तो पेरीहीलियन वो पॉइंट है जहाँ पर ये सूर्य के सबसे करीब होती है। हीलियन का मतलब होता है सन या सूर्य, और पेरी का आप बहुत सिंपल से याद रख सकते हैं पास। तो सूर्य के जो सबसे पास का हिस्सा है वो पेरीहीलियन और जो सबसे दूर का पाथ है वो एपीहीलियन। तो निश्चित तौर पे जब पेरीहीलियन पे पृथ्वी होगी तब वो ज़्यादा गर्म होगी, इंसोलेशन निश्चित तौर पे बहुत ज़्यादा होगा एज़ कंपेयर टू एपीहीलियन।
अब ये जो सौर ऊर्जा पृथ्वी पे आ रही है ये किन किन कारकों से प्रभावित होगी? पहला तो जो पृथ्वी अपनी धुरी पे घूम रही है उसकी वजह से, जो पृथ्वी का रेवोल्यूशन हो रहा है, परिक्रमा कर रही है उसकी वजह से, जिस एंगल पे सूर्य की किरणें गिर रही हैं वो भूमध्य रेखा पे गिर रही हैं, वो ध्रुवीय क्षेत्र पे गिर रही हैं, उसके हिसाब से भी हम बोलेंगे कि इंसोलेशन में चेंजेस होंगे। फिर दिन की लंबाई कितनी है, अगर दिन ज़्यादा लंबे होंगे तो निश्चित तौर पे ज़्यादा सौर ऊर्जा आ पाएगी, अगर दिन छोटे होंगे तो कम सूर्य ऊर्जा आएगी। इसी तरीके से आकाश कैसा है, अगर आकाश साफ है तो सौर ऊर्जा कम होगी, अगर बहुत सारे बादल हैं तो निश्चित तौर पे, सॉरी, अगर आकाश साफ है तो सौर ऊर्जा ज़्यादा होगी, अगर बहुत सारे बादल हैं तो बादलों की वजह से धूप या गर्मी रुक जाएगी और सूर्य ऊर्जा कम होगी। तो ये कुछ लोकल कुछ फैक्टर्स हैं जो हमारे इंसोलेशन या सूर्य की जो गर्मी आती है उसको प्रभावित करते हैं। इसके अलावा एक और महत्वपूर्ण कारक है यहाँ पर ज़मीन। तो अगर हम बोले ज़मीन जो कि अंदर है, कॉन्टिनेंटलिटी जिसको कहते हैं, और एक समुद्र के पास की ज़मीन है, तो समुद्र के पास की ज़मीन पे तापमान मॉडरेट रहेगा, पर जो बहुत अंदर है, लैंड मास है, वो बहुत जल्दी से गर्म हो जाएगा दिन में। तो यहाँ पर जो प्रभाव है इंसुलेशन का वो ज़्यादा तीव्र होगा समुद्र के वनस्पत। तो ये कुछ चीज़ें हम यहाँ पर समझते हैं। दूसरा है, कुछ पार्टिकल्स हमेशा एटमॉस्फेयर में सस्पेंडेड रहते हैं। ये पार्टिकल्स जो सस्पेंडेड रहते हैं इसकी वजह से हमें जो आकाश है उसका रंग नीला दिखाई देता है, सूर्योदय और सूर्यास्त का रंग लाल दिखाई देता है, और इस प्रक्रिया को स्केटरिंग कहा जाता है। अगला है, हमारा जो वातावरण है वो किस तरीके से ऊर्जा में बदलाव देखता है या गर्म और ठंडा होता है। तो इसमें कुछ प्रक्रिया है जो आज हम समझेंगे। बहुत सिंपल कॉन्सेप्ट है, ध्यान से सुनिएगा। अब मैं यहाँ पे बैठी हूँ, मेरे सामने तीन बच्चे हैं। इन तीन में से जो लास्ट बच्चा है उसको मुझे एक किताब ला के देनी है। इसके कई सारे तरीके हो सकते हैं। वो बच्चा अपने आगे वाले बच्चे को दे सकता है, उसके आगे वाले बच्चे को दे सकता है, और जो बच्चा पहली रो में है वो लाके मुझे दे देगा। इस प्रक्रिया को बोलते हैं कंडक्शन। तो अगर मैं मान लूँ मेरे हाथ में एक रॉड है, एक तरफ पे बहुत गर्म है, एक तरफ पे ठंडी है, तो धीरे धीरे ये गर्म वाला हिस्सा ठंडा होने लगेगा और ये ठंडा वाला हिस्सा धीरे धीरे रूम टेम्परेचर पे या नॉर्मल तापमान पे आने लगेगा। तो इस पूरी रॉड का तापमान एक समान हो जाएगा। तो इस तरीके से हमारी पृथ्वी में भी जो गर्मी है उसका सर्कुलेशन होता है। दूसरा तरीका ये हो सकता है कि जो लास्ट बच्चा है वो उठ के आए और मुझे लाके किताब दे दे। जिस तरीके से एक बीकर में हम कहते हैं कि नीचे पानी बर्नर के पास में बहुत गर्म है, ये गर्म पानी ऊपर की तरफ उठेगा और ठंडा पानी नीचे की तरफ आ जाएगा। तो इस प्रक्रिया को हम क्या बोलते हैं? इस प्रक्रिया को हम कन्वेक्शन कहते हैं। तीसरी प्रक्रिया है रेडिएशन की, मतलब वो आखिरी बच्चा मुझे अपनी किताब वहीं से फेंक के कैच करवा देगा। तो इसी तरीके से हम बोलते हैं कि सूर्य ऊर्जा हमारे पास आती है और उस प्रक्रिया को हम बोलते हैं रेडिएशन। ये तीन कॉन्सेप्ट तो हो गए सिंपल। चौथा कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है जिसको एडवेक्शन कहा जाता है।
अब एडवेक्शन जब होता है तो पहली चीज़ तो ये एक हॉरिजॉन्टल मीडियम में हो रहा है या एक हॉरिजॉन्टल मूवमेंट है और ये किसी आंतरिक बल से गवर्न नहीं है, इस पे बाह्य बल लग रहा है। और ये बाह्य बल क्या हो सकता है? ये हवा हो सकती है, करंट हो सकता है। तो कोई भी बाहर की चीज़ जो उसको प्रभावित कर रही है वो उसको एडवेक्शन करंट जनरेट करने में मदद करेगी। इसका एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, हम कहते हैं कि गर्मियों में लू चलती है, तो लू जो है वो एक एडवेक्शन का प्रोसेस है या एडवेक्शन की प्रक्रिया के द्वारा होता है। तो ये तो हो गया आपके पृथ्वी के गर्म और ठंडे होने की प्रक्रिया कि किस तरीके से हम बोल सकते हैं कि पृथ्वी गर्म होती है या पृथ्वी ठंडी होती है। अगली चीज़ जो हम समझते हैं वो है टेरेस्ट्रियल रेडिएशन। ये समझना अपने आप में एक बहुत इंटरेस्टिंग खेल है। हम बोलते हैं कि जो पृथ्वी पर किरणें आती हैं वो शॉर्ट वेव रेडिएशंस होती हैं और जो जाती हैं वो लॉन्ग वेव रेडिएशंस होती हैं। इस शॉर्ट वेव और लॉन्ग वेव की जो बीच की एनर्जी है उसको पृथ्वी ट्रैप कर लेती है और उसको टेरेस्ट्रियल रेडिएशन कहा जाता है, जिसके द्वारा फिर हम हीट बजट समझते हैं। तो ये जो लॉन्ग वेव एनर्जी जाती है और शॉर्ट वेव आती है, इसके मध्य में जो हीट एनर्जी बचती है या हीट बजट होता है उसको हम समझने की कोशिश करते हैं। तो जब हम मानते हैं कि हमारे पास जो 100% एनर्जी है वो आ रही है, उसकी 65% एनर्जी जो है, 65% एनर्जी हमने एब्जॉर्ब कर ली। तो 17% और 34% तो पृथ्वी ने एब्जॉर्ब कर ली, 14% के आसपास वातावरण में एब्जॉर्ब हो गई। अब ये जो 65% एब्जॉर्ब हुई है ये रिफ्लेक्ट भी होगी या रेडिएट भी होगी, तो इसमें से 17% तो अर्थ से रिफ्लेक्ट हो जाती है और 48% जो है वातावरण से रिफ्लेक्ट हो जाती है। और इस 35% का जो हम बात कर रहे हैं उसमें से 6%, 9% और 19% जो है वो अलग-अलग चीज़ों से, जैसे पृथ्वी के रेडिएशन से, कन्वेक्शन से या कंडक्शन से निकलती है। तो ये बेसिकली जो 65% हमने एब्जॉर्ब किया है वही 65% हम रिफ्लेक्ट करने की कोशिश करते हैं। तो नेट हीट बैलेंस रहता है और उसी को हम हीट बजट के रूप में समझते हैं। पर जब हम इसको विभिन्न अक्षांशों पे बात करते हैं तो विभिन्न अक्षांश पे हम बोलते हैं कि 0 डिग्री अक्षांश पे सरप्लस एनर्जी होगी क्योंकि सूर्य की सीधी किरणें पड़ रही हैं। तो जो ट्रॉपिकल क्षेत्र है, पूरा विषुवत रेखा का क्षेत्र है, वहाँ तक आपकी सीधी किरणें पड़ेंगी और एनर्जी सरप्लस होगा। पर जो ध्रुवीय क्षेत्र है वहाँ पर एनर्जी डेफिसिट हो जाएगा क्योंकि वहाँ पर सीधी किरणें नहीं पड़ रही हैं। तो इस क्षेत्र में डेफिसिट है, इस क्षेत्र में सरप्लस है। तो यहाँ से जो सरप्लस एनर्जी है वो इस डेफिसिट क्षेत्र में जाएगी और ये साइकिल इस पूरे क्षेत्र में एनर्जी को बैलेंस करने की कोशिश करेगा, तो जिसको हम वापस हीट बैलेंस के रूप में या हीट बजट के रूप में समझते हैं। अगला इंपॉर्टेंट पैरामीटर जो हम आज चर्चा करेंगे वो है तापमान। अब तापमान का मतलब होता है कि कोई भी वस्तु कितनी गर्म है या कितनी ठंडी है, उसकी जो डिग्री है उसको अगर हम नापें तो उसको हम सिंपल भाषा में तापमान कह सकते हैं। तो जब भी सौर ऊर्जा आती है और वो पृथ्वी से इंटरैक्ट करती है तो गर्मी जनरेट होती है, तो पृथ्वी का तापमान हम समझने की कोशिश करते हैं। अब ये तापमान कई कारकों से प्रभावित होता है। पहला तो है अक्षांश। तो जो भूमध्य रेखीय क्षेत्र है वहाँ पर तापमान ज़्यादा होगा, ध्रुवीय क्षेत्रों में तापमान कम होगा। ये तो बहुत सिंपल चीज़ हो गई जो हमने समझ ली। अगला है ऑल्टीट्यूड के हिसाब से या ऊंचाई के हिसाब से तापमान में परिवर्तन होगा। निचले हिस्से ज़्यादा गर्म होंगे, पहाड़ी के हिस्से ठंडे होंगे। तीसरा महत्वपूर्ण चीज़ है कि समुद्र के वो पास है या समुद्र से वो दूर है। तो जो एरिया कॉन्टिनेंटल है, जहाँ पर ज़मीन का भूभाग ज़्यादा है या स्थल आकृतियाँ ज़्यादा हैं, जो ज़मीन अंदर है, समुद्र से बहुत परे है, वो ज़्यादा गर्म हो जाएगी। जबकि जो समुद्र के पास है वहाँ पर लैंड ब्रीज और सी ब्रीज, जो कि हम अगली कक्षा में और डिटेल में समझेंगे, उसके द्वारा यहाँ पर एक मॉडरेटिंग इन्फ्लुएंस रहेगा और यहाँ पर तापमान उतना एक्सट्रीम कभी भी नहीं जाएगा। तो ये एक और पैरामीटर हो गया। अगला पैरामीटर है एयर मास, जो हम होमोजीनियस एयर मास की बात करते हैं कि एक तरीके का तापमान एक पूरे क्षेत्र में रहता है, तो वो अलग-अलग क्षेत्र हो गए, तो ट्रॉपिकल क्षेत्र अलग हो गया आपका, ध्रुवीय क्षेत्र अलग हो गया, इसी तरीके से आपका सब ट्रॉपिकल रेगिस्तानी क्षेत्र अलग हो गया। तो ये सब आपके हो गए एयर मास। और फाइनली एक और एस्पेक्ट होता है जिसको हम लोकल फैक्टर्स कहते हैं, जो कि अलग-अलग क्षेत्रों में गवर्न रहता है। जैसे चिनूक हवाएं आपके आल्प्स में बहती हैं स्विट्ज़रलैंड के क्षेत्रों में, सॉरी चिनूक हवाएं आपके अमेरिका में बहती हैं, फॉन हवाएं आपके आल्प्स के क्षेत्रों में यूरोप में बहती हैं। तो ये सारी लोकल चीज़ों से प्रभावित हैं और इनको हम लोकल फैक्टर्स कहते हैं। अगली महत्वपूर्ण चीज़ है कि जो रेखाएं समान तापमान को जोड़ती हैं उनको हम आइसोथर्म कहते हैं। जिस तरीके से आइसोबार होता है जो समान दबाव को जोड़ने वाली रेखाएं होती हैं, तो जो समान तापमान को जोड़ने वाली रेखाएं हैं जिनको हम आइसोथर्म कहते हैं, ये मुख्यतः अक्षांश के साथ-साथ चलती हैं या समानांतर चलती हैं, पैरेलल चलती हैं। तो हमने बोला ये अक्षांश है, इसके समानांतर एक आइसोथर्म हो गया। पर इस आइसोथर्म में जनवरी के माह में और जुलाई के माह में बहुत सिग्निफिकेंट वेरिएशन देखा जाता है। तो ये जो आपका नक्शा है ये जनवरी का नक्शा है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें उत्तरी गोलार्ध में जो बेंड्स हैं वो बहुत ज़्यादा हैं, जबकि अगर हम जुलाई के नक्शे पे जाएंगे तो ये बेंड्स कम हो जाएंगे। इसी के तरीके से अगर हम उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध की स्टडी करें तो दक्षिणी गोलार्ध में रेखाएं ज़्यादा सीधी हैं बनिस्बत के उत्तरी गोलार्ध। इसका मुख्य कारण क्या है? इसका मुख्य कारण ये है कि दक्षिणी गोलार्ध में आपका जो भूभाग है वो बहुत कम है, तो कॉन्टिनेंटैलिटी का प्रभाव बहुत कम है, जबकि उत्तरी गोलार्ध में क्योंकि भूभाग ज़्यादा है, कॉन्टिनेंटैलिटी का प्रभाव ज़्यादा है, एक्सट्रीम्स या तापमान में जो डिफरेंस आएगा वो ज़्यादा रहेगा और जो लाइंस होंगी वो बेंड होंगी। तो ये कुछ प्रमुख चीज़ें थी जो हमने तापमान के बारे में समझी। इसी से हम रेंज ऑफ टेम्परेचर निकाल सकते हैं। आ, सबसे ज़्यादा तापमान कितना है, सबसे कम तापमान कितना है, उसका जो अंतर होता है उसको हम रेंज ऑफ टेम्परेचर कहते हैं, जो कि हम यहाँ पर निकाल सकते हैं। तो ये आपका नौवां अध्याय था कक्षा ग्यारह का एनसीईआरटी भूगोल का। हम आगे और भी अध्याय लेके आएंगे, जुड़े रहिए, बने रहिए। धन्यवाद।